दोस्तो आजकल मार्केट में स्मार्ट वाच बहुत ही पॉपिलर होते हैं वैसे टिपिकल वाच का जमान अगया और स्मार्ट वाच की तरफ लोग ज्यादा बढ़ रहे हैं और क्यों ना हो एक टिपिकल वाच में आप से टाइम ही देख सकते हो और smart watch में time के साथ साथ body fitness monitoring से लेके call messages जैसे सभी तरीके के features आपको मिल जाता है जो छोटी सी चीज में आप सब कुछ उसकर सकते हो तो इसलिए ये वीडियो जहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे अच्छे smart watches under 10,000 वैसे दोस्तों under 5000 के smart watch का वीडियो हमने अल्रेडी किया हुआ है तो नहीं देखा तो जाके जरूर देखेगा और अगर आपको 5000 की watch से एक premium watch की तरफ बढ़ना है तो लास्ट टक इस वीडियो को देखते रहेगा और इस चैनल पर चल रहा है महागी ववे तो उसमें पार्टिसिपेट करना मत बुलिएगा तो याद रखे कि अगर आपको पैसे बचाने हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि यसे बहतरी वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहें वैसे अंडर का वीडियो है तो minimum benchmark जरूर होगा जैसे हर वीडियो में होता है तो अगर आप 10,000 रुपे खर्चा कर रहे हो तो minimum 4-5 चीज़े होनी चाहिए AMOLED स्क्रीन होनी चाहिए minimum 14 डेस बैटरी लाइफ होनी चाहिए SPO2 हर्टनेट सेंसर होने चाहिए GPS होना चाहिए सबी में अच्छे watch faces और sports mode भी होने चाहिए and price, price should be under 10,000 तो चलिए पांचमे नंबर पे आता है Huawei Watch GT 2 ये watch दोस्तों Android और iOS दोनों में काम करती है मतलब कि आपको सभी तरीके की notification आपके watch के उपर मिल जाएंगे बाकी 1.39 इच का AMOLED डिस्पले आता है round dial देखने को मिलता है 14 days battery life मिलती है heart rate sensor SPO2 जैसे features है 80 plus sports mode भी मिलते है और water resistant भी है दोस्तों मतलब ज्यादा नहीं कुछ time के लिए पानी में रखोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी और price के पास देखोगे तो 9.999 मतलब 10,000 रुपीज के अंदर मिल जाएगा तो सभी specification के पास देखोगे तो Huawei Watch GT2 यह आता है मेरी डिस्ट में एक नमबर 5 वैसे दोस्तों जो भी smart watch आपको बता रहा हो उन सभी की link मेंने description में दी हुई है तो जाके जरूर देखेगा चोथे नमबर भी आता है Mi Watch Revolve Active यह watch दोस्तों पांचोय नमबर की watch की तरह आपको Android और iOS दोनों में वर्क करती है और पांचोय नमबर की smart watch में जो चीज़े है उसमें से एक चीज इसमें ज्यादा देखने को मिलेगी वैसे वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ बाकि स्पेसिफिकेशन के पास देखो के तो 1.39 इंच का AMOLED डिस्पले मिलता है ये भी आपको round dial देखने को मिल जाएगा 14 days battery life मिलती है features की बात करो तो call messages से लेके सभी तरीके की नोटिफिकेशन आपको watch के उपर मिल जाएगे heart rate sensor भी है SPO2 है 115 115 115 plus sports 4 भी देखने को मिलते है और water protection भी मिलता है दोस्तो और price के पास देखो के तो 9.39 में ये आपको मिल जाएगा और जैसे मैंने बताया एक चीज इसमें ज्यादा है पांचोय नमबर के compare में तो इसमें आपको LXA का support भी मिलता है तो सभी चीज के पास देखोगे तो me watch मेरी लिष्ट में आता है नमबर 4 पर तीसे ना नमबर पर आता है दोस्तो Amazfit GTR 2E ये watch की सबसे बड़ी बात ये है कि normal uses में भी 24 डेस तक battery life मिलती है तो at least heavy uses भी करोगे तो 15-16 दिन तक battery आराम से चल जाएगी वैसे इसमें भी 1.39 inch का AMOLED स्क्रीन मिलता है काउड डिजाइन देखने को मिलता है heart rate sensor भी है 90 plus sports mode भी देखने को मिलता है 50 से ज्यादा watch faces भी मिलता है और 9999 इसकी price है वैसे battery सबसे ज्यादा important है आपके लिए तो definitely आप इसके पास देख सकते हो So you are waiting for top 2 उससे पहले like जरूर कीजिएगा वैसे नए हो इस channel पर तो subscribe करना बिल्कुल भी ना भुलिएगा तो दूसरे नंबर पर आता है Realme Watch S 2 Seriously दोस्तों इसमें एक दो चीज़े मुझे काफी अच्छी लगी एक तो Realme Link एप जो कि स्मार्टफोन से काफी जल्द connect हो जाती है और दूसरी चीज़ इसमें 100 प्लस watch faces देखने को मिलता है जी हाँ दोस्तों हर रोज नए नए watch faces डालिए अपने कपडों के हिसाब से और हर दिन एक नई watch का experience कीजिए पाकी specification के पास देखोगे तो ये भी आपको Android और iOS दोनों से connect कर पाऊगे Call, Message, सभी तरीकी की notification आपको watch के उपर मिल जाएगे 1.39 निच का AMOLED स्क्रीन आती है 14 days battery life मिलती है GPS प्लस Alexa का support भी मिलता है 5 ATM protection मिलता है Heart rate sensor और SPO2 जैसे features भी है Fast charging भी मिलती है दोस्तो और price के पास देखोगे तो 9,800 रुपिस के around मिल जाएगा तो सभी चीज़ के पास देखोगे तो Realme Watch S Pro मेरी लिष्ट में आता है Number 2 पर Number 1 पर आता है Amazfit GTS 2 Mini वैसे ये watch 7 Amazfit GTR जैसी ही है लेकिन इसमें आपको square dial देखने को मिलता है 1.55 inch का AMOLED डिस्पले आता है वैसे सभी smart watch से बड़ी screens में आपको मिलती है बाकी सभी चीज़ है इसके अंदर 14 days battery life मिलती है Android, iOS दोनों से connect कर पाऊगे Call messages जैसे सभी notification आपको watch के उपर मिल जाएगे heart rate sensor, SPO2 जैसे features है Alexa and GPS का support भी मिलता है 70 plus force board भी मिलते है 5 ATM water protection है और price के पास देखो के तो सभी watch से आपको कम price में मिल जाएगा 6.999 इसके price है तो सभी चीज़ के पास देखोगे including pricing तो Amazfit GTS 2 Mini हमारी लिस्ट में आता है number 1 पर वैसे दोस्तो इस channel पर चल रहा है OnePlus Smart 2 का महागी रहे तो उसमें participate करने के लिए Glimki Link हमने description में दी हुई है तो जाके participate करे लेकिन participate करने से पहले एक बार उसके rules and regulation अच्छी तरह से पढ़ लीजेगा और उसके बात participate कीजेगा और उसके बात आप जित सकते हो brand new OnePlus Note 2 smartphone तो जैसे मैंने बताया सभी smartwatch की link मेंने description में दी हुई है तो जाके जरूर देखेगा और इस वीडियो का कुछ फाइदा हुआ है तो like और share जरूर कीजेगा और इस channel पर नहीं हो तो subscribe करना मत भूलिएगा तो चलिए दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए keep healthy and stay safe झाल झाल झाल